सलामों अलेकुम वेलकम बैक टो आवर चैनल रोजा स्टीचिंग एन असनेन ब्लोग तो आज हमें ब्लोउस का बैकनेक डिजैन देखेंगे इसके लिए शोल्डर लिया है हमने सवापा चार मोहल याने मुंडा खुलिये पवने छे छाती है हमारी पवने नोगी तो आप यहा रोटे गले का इसके अंदर भी हम डिजाइन बनाने वाले है तो सिर्फ यहां पर हम मार्किंग कर लेंगे पहले तो पहले यहां पर क्यानवस रखकर क्यानवस के उपर यहां पर मार्किंग कर लेंगे देखिए इस तरह से जो हमारे यहां पर मार्किंग दिख रहे है निच पीचे की उसको ही यहाँ पर ड्रॉ करकर लेंगे पिंसिल से देखिए इस तरह से तो इतर डिजाइन हमारे तैयार हो चुका है सेंटर हम बराबर से निकाल कर लेंगे अब दुसरी तरब इसी डिजैन को हमें बना कर लेना है तो यहाँ पर हम बीच में इस तरह से डिजैन बनाने वाले हैं तो सिर्फ इसके ड्राइंग करेंगे यहाँ पर इसको कट्टिंग नहीं करना है हमें तो अभी कपड़े के उपपर इसको रख कर लेंगे बराबर इस तरह से अभी यहाँ पर क्यानोस रख कर पिनब कर लेंगे और जहां से हमने पेंसिल के मार्किंग कर ले थी वही से टिप मार्क कर लेंगे अब यहां पर पाव पॉइंच पर कट कर कर लेंगे बराबर पाव पॉइंच पर पूरे गले को कट कर कर लेना है फिर छोटे छोटे कट लगा कर लेंगे ताकि हमारा गला अच्छे से सिधा हो सके तो अब गले को सिधा कर कर लेंगे हम सिधा कर कर लेने के बाद लेंगे गले के लिए यहाँ पर हम किनारे प्रेश टी टिप नहीं मार रहे हैं एक पाउ इंच पर एक टिप मार कर लेना है बराबर से अस्तर और कपडे को चारो तरप से जोड कर लेंगे इस तरह से जोनने के बाद जो एक्ष्ट्रा कपड़ा है हमारा उसको कटिंग करकर लेंगे अब हमें पाइपिंग की पट्टी तयार करकर लेनी है तो यह पाइपिंग के लिए हमने क्रॉस कपड़ा लिया है इसको हमने एकदम पाव इंच ग्याप रखकर टीप मारा है तो सुई के मदद से अभी इसको सिधा करकर लेंगे हम इस तरह से बराबर इसको सिधा करते हुए बाहर निकाल कर लेंगे तो यह पाइपिंग हमारी तयार है तो अभी इसको देर देर इंच पर इस तरह से फोल्ड करते हुए इसको कटिंग कर कर लेंगे देर देर इंच की एक पाइपिंग है यह तो पूरे गले को हमें इस पाइपिंग को लगा कर लेना है देखिए इस तरफ से नौट की तरह तयार करते हुए पूरे गले पर हम ये पाइपिंग को लगा कर लेंगे एक के बाद एक इसके अंदर हमें गैप बिलकुल नहीं छोड़ना है एक के बाद एक बराबर नजिक नजिक लगा कर लेंगे पूरे पाइपिंग को हम पूरे गले पर देखिए इस तरह से लगा कर लेना है हमें तो पूरे गले पर हमारे पाइपिंग लगकर तैयार हो चुके हैं यहाँ पर तो अभी इसके सेंटर में हम मोती लगा कर लेंगे तो उससे पहले हम बैक सेड की डाच लेंगे तो बैक साइड की डाच हमने थोड़ी सी दूर लिए है उन्ची साड़े चार इंची ली है अभी कमर पट्टी लगा कर लेंगे कमर पट्टी देडिन चोड़ी है हमारी और आदे इंच के उपर यहां से टिप मार कर लेंगे अभी यहां पर पट्टी को पल्टा कर लेंगे देखिए इस तरह से पल्टा कर लेंगे अभी यहां पर हास सिले कर कर लेंगे हम इसलिए कच्ची टिप मार कर ले रहे हैं इतार डिजाइन हमारा तयार हो चुका है तो सेंटर में आप यहाँ पर मोती लगा कर लेंगे पूरे लोटे गले के सेंटर में हमें मोती लगा कर लेना है जितने नौट हमने यहाँ पर लगा कर लिये है सभी में हम मोती लगा कर लेंगे तो मोती लगा कर भी इतना डिजाइन तयार हो चुका है तो एक आदा इंच का ग्याप छोड़ते हुए लेस लगा कर लेंगे आप अपने पसंद की कोई भी लेस यहाँ पर लगा सकते है साड़ी की मैचिंग की मैं गोल्डन कलर की लेस यहाँ पर लगा रही हूँ तब इस एंटर के डिजाइन के लिए देखे इस तरह से पहले ड्रॉआ कर कर लेंगे हम जिस तरह मैंने ड्रॉआ कर कर लिया है सेम उसी तरह से ड्रॉआ कर कर ले उसके बाद फोल्ड कैन्वस के उपर इसको रखते हुए उपर का साइड सेमी रखना है हमें निचे के साइड में और साइड में एक एक इंच बढ़ा कर लेना है देखिए जिस तरह से मैंने बढ़ाया है उसी तरह से बढ़ाते हुए इसको कट कर कर लेंगे यहाँ पर हमने पीन इसलिए लगई है कि क्यान्वस कम या ज़्यादा यहाँ पर कटना हो तो अभी एक पर गोल्डन और दो पर ग्रीन कलर का कपड़ा लगा कर लेंगे हम तो पहले हम गोल्डन कपड़े पर लगा कर लेंगे तो इसका उपरी जो side है याने design वाला main तो उसको see कर लेंगे हम यहाँ पे निच्चे का हिस्सा join में चले जाएगा उपर का हिस्सा ही हमारा नजर आएगा तो वो side हमने यहाँ पर see कर ली है अभी इसको सीधा कर लेंगे सीधा करने के बाद यहाँ से press tip एक मार कर लेंगे आप चाहे तो मार भी सकते है या फिर इस तरह से इसको press भी कर सकते है तो देखिए दोनों पट्टियों को मैंने इस तरह से press tip मार लिया है और चारों तरफ से जोड लिया है अभी इसको गोट लगा कर लेंगे हम जो उपर का हिस्सा है हमारा वहाँ पर गोट लगा कर लेंगे जहां पर हमने दाप टिप मारी थी वहाँ पर शरिफ एके की साइड हमें गोट लगा कर लेनी है दोनों साइड में नहीं तो अभी इसको गोट बना कर लेंगे बराबर एक लेवल में गोट आनी चाहिए हमारी कम या ज्यादा नहीं तो इतना हमारा ये डिजैन तयार हो चुका है तो इसकी मार्किंग कर लेंगे सेंटर वाले के तो सेम मार्किंग हमने दोनों पर कर ली है तो इसी तरह से हमने ग्रीन को भी तयार किया है दोनों ग्रीन को तो अभी एक के बाद एक इस तरह से रख कर लेंगे देखिए पहले ग्रीन रखा है हमने सेंटर में गोल्डन और नीचे के साइड वापस से हम यहाँ पर ग्रीन वाला कपड़ा रख कर लेंगे सेम इसी तरह से दूसरी साइड भी तयार कर लिये हमने अब गोल्डन कलर के दो बाए दो के यहाँ पे हमने ट्रेंगल तयार कर लिये हैं सेम इसी तरह से हमने ग्रीन के भी तयार किये हैं तो एक हम green रखेंगे, एक golden इस तरह से दो ट्रैंगल रख कर लेंगे, हम अलग अलग color के, देखे एक बार green एक बार golden एक बार green और एक बार golden इस तरह से रखते हुए, ये design तैयार कर लेंगे, अभी इसके निचे हम अस्तर का कपड़ा लगा कर लेंगे, ताकि निचे के और को रखते हुए इसको जोड कर लेंगे इतना हमारा ये डिजेन टैयार हो चुका है तो सेंटर की टिप निकाल देंगे हम जो ट्रैंगल जोडने के लिए हमने यहां पर यूज की थी तो उसको निकाल कर लेंगे निकाल कर लेने के बाद सेंटर में मूती लगा कर लेंगे जो ट्राइंगल के हमारे टोक हैं वहाँ पर मुती लगा कर लेंगे तो गोल्डन के उपर एक और ग्रीन के उपर एक इस तरह से हम सभी पर मुती लगा कर लेंगे अब इस डिजैन को हम बराबर यहाँ पर सेंटर में रखते हुए पिन अप कर लेंगे एक लेवल में बराबर रखते हुए यहां पर हमने पिन अप कर लिया है अब यहां पर धीरे धीरे हमें टीप मारनी है क्योंकि हमने मोती पहले ही यहां पर टाक लिये है अगर मोती के उपर हमारा यह दाप चला गया तो मोती हमारी जाएगी यहाँ पर तो धीरे धीरे यहाँ से हम डिजाइन को बिठा लेंगे बराबर तो इतना डिजाइन हमारा यह कंप्लिट तयार हो चुका है तो अगर हमारी यह वीडियो आपको पसंद दे तो वीडियो को लाइक, शेर, सब्सक्राइब जरूर करें मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो के साथ तक के लिया लाफीज